Welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो अगर हम बात करें आज के सेशन की, तो आज का सेशन आपका काफी इंपॉर्टेंट और खास होने वाला है। तो क्या कुछ खास रहने वाला है आज के सेशन में, इसको भी हम लोग जान लेते हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हम लोग आज टॉपिक जो डिस्कस करने वाले उसका नाम क्या है, एनालॉगी। हिंदी की हम बात करें तो हिंदी में हम इसे सादृश्यता के नाम से जानते हैं। इसके अलावा जो टॉपिक हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे वो आपका होने वाला है क्लासिफिकेशन या फिर ऑड वन आउट। तो अगर हम बात करें इन दोनों टॉपिक्स की तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, यानी कि आपके एग्जाम में इन दोनों ही टॉपिक्स का अच्छा खासा वेटेज देखने को मिलता है। यानी कि अगर हम बात करें आपके एग्जाम की तो आपके एग्जाम में दो से लेकर के पांच क्वेश्चन तक आपको इन्हीं दोनों टॉपिक से देखने को मिलेंगे। यानी कि अगर हम बात करें एनालॉगी या फिर ऑड वन आउट की, तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफी इंपॉर्टेंट और खास हो जाते हैं। अब इसके अलावा यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि एनालॉगी के क्वेश्चंस को हम आसानी से बना पाएं तो इसके लिए हमें कौन कौन सी जानकारियां होना आवश्यक है, किन किन हमें टॉपिक्स को पढ़ के चलना है और कहाँ कहाँ से आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो इसको जानने के लिए सबसे पहले हम लोग जानेंगे यहाँ पे टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, यानी कि कौन कौन से प्रकार के आपको क्वेश्चन यहाँ पे एनालॉगी पर बेस्ड देखने को मिलते हैं आपके एग्जाम में। तो सबसे पहले अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस की, तो टाइप्स ऑफ क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो एनालॉगी में आपको दो प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। कौन कौन से? तो सबसे पहले यहाँ पे वर्ड पर बेस्ड एनालॉगी और दूसरा अगर हम बात करें तो नंबर पर बेस्ड एनालॉगी। अब वर्ड पर बेस्ड अगर हम एनालॉगी की बात करें तो वर्ड पर बेस्ड एनालॉगी में भी आपको दो प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एक तो मिलेगा आपको मीनिंगफुल वर्ड पर बेस्ड एनालॉगी और दूसरा आपको मिलेगा नॉन मीनिंगफुल वर्ड्स पर बेस्ड एनालॉगी। यानी कि नॉन मीनिंगफुल वाले की अगर हम बात करें तो बेसिकली आपका अल्फाबेट पर बेस्ड क्वेश्चन होता है, जैसा कि कोडिंग डिकोडिंग, या अगर हम बात करें हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था आपका अल्फाबेटिकल सीरीज, तो वहां पे जैसे लॉजिक्स आपको देखने को मिल रहे थे वैसे ही कुछ यहाँ पे आपको लॉजिक्स देखने को मिलेंगे। और मैंने ऑलरेडी जब कोडिंग डिकोडिंग पढ़ाया था तो मैंने कहा कोडिंग डिकोडिंग ना केवल आपका कोडिंग डिकोडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हो जाता है, साथ ही साथ आपका अल्फाबेटिकल कोडिंग या फिर अगर हम बात करें एनालॉगी, तो इन दोनों ही टॉपिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपका कोडिंग डिकोडिंग जो चैप्टर था जिसके हम लोगों ने बेसिक कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस किया वो महत्वपूर्ण हो जाता है। और इसके ऊपर हम लोगों ने बिल्कुल डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, तो बहुत ज़्यादा हमें टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है जब हम बात करेंगे किसकी, नॉन मीनिंगफुल वर्ड पर बेस्ड एनालॉगी की। लेकिन जब हम बात करते हैं मीनिंगफुल वर्ड्स पर बेस्ड एनालॉगी की, तो यहाँ पे कौन कौन सी जानकारियां हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं इसको भी हम डिस्कस करेंगे। और थोड़ा सा हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं नंबर पर बेस्ड एनालॉगी की, कि नंबर पर बेस्ड एनालॉगी के क्वेश्चंस को हम आसानी से बना सकें इसके लिए हमें कौन कौन सी जानकारियां होनी चाहिए। तो जैसा कि मैं हमेशा से बोलता आ रहा हूँ कि बेसिकली आपको क्या होना चाहिए, थर्टी तक के स्क्वायर्स बिल्कुल आपको टंग पर, दिमाग में बिल्कुल आपके फीड होने चाहिए। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो क्यूब्स की, तो ट्वेंटी तक के क्यूब्स आपको रटे हुए होने चाहिए। इसके अलावा भी मैंने आपको स्क्वायर और अगर हम बात करें तो क्यूब रूट निकालने के कुछ बेसिक तरीके बताए हैं, जिससे आप क्या कर सकते हैं, आसानी से दिए गए नंबर्स को पहचान सकते हैं कि ये परफेक्ट स्क्वायर है या फिर नहीं है, या किसी नंबर का आपको स्क्वायर निकालना है तो उसको भी आप आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो नंबर पर बेस्ड एनालॉजी बनाने के लिए कुछ इन बेसिक कॉन्सेप्ट्स का जानना आपके लिए आवश्यक हो जाता है, जिसको हम लोगों ने ऑलरेडी नंबर सीरीज में डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, तो अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे मीनिंगफुल वर्ड पर बेस्ड एनालॉजी के लिए हमें कौन कौन सी जानकारियां होना आवश्यक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो आपका स्टैटिक जी के है वह भी एक महत्वपूर्ण आपका यहाँ पे रोल प्ले करेगा आपके एग्जाम में एनालॉजी पर बेस्ड क्वेश्चंस को बना पाने के लिए। साथ ही साथ अगर हम बात करें जो आपका बेसिक साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिल सकता है आपका, या हम बात करें आपको कई बार ज्योग्राफी पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, यानी कि जो हमारी बेसिक जानकारी है जो हम लोग ऑलरेडी कोर्स में कवर अप करते हैं उन पर बेस्ड हमें क्वेश्चन देखने को मिलता है। और बेसिकली यहाँ पर अगर हम बेसिकली अगर हम बात करें यहाँ पे तो मीनिंगफुल वर्ड में बेस्ड जो एनालॉजी पर आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं वो आपके स्टैटिक जी के पर बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। तो स्टैटिक जी के में बेस्ड क्वेश्चन हमें कहाँ कहाँ से देखने को मिलते हैं इसको भी हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो जैसे कि अगर हम बात करें कंट्री के रेफरेंस में, तो कंट्री के रेफरेंस में आपको यहाँ पर कंट्री के कैपिटल यानी किसी कंट्री का नाम दे दिया जाएगा, उसका कैपिटल आपको सामने दे दिया जाएगा और फिर दूसरी कंट्री के सामने आपको बताना होगा कि इस पर्टिकुलर कंट्री का कैपिटल क्या होने वाला है। ठीक है, इस पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। या हम बात करें अगर यहाँ पे कंट्री और करेंसी, किसी एक देश की आपको मुद्रा दे दी जाएगी, दूसरे देश का नाम दे दिया जाएगा, वहां की मुद्रा क्या है ये आपको बताना होगा। राष्ट्रीय खेल पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, एनिमल्स पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। जैसे हम बात करें किसी अगर देश का राष्ट्रीय एनिमल मान लेते हैं टाइगर है, तो दूसरे देश का नाम दे दिया जाएगा और वहां का नेशनल एनिमल कौन सा है ये आपसे पूछा जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें इंडिया का नेशनल एनिमल जो है वो बंगाल टाइगर है, तो आपको दे दिया जाएगा कि नेपाल नेपाल का जो नेशनल एनिमल है वो क्या है। ठीक है, तो नेपाल की अगर हम बात करें तो नेपाल का जो नेशनल एनिमल है वो आपका होता है काऊ। ठीक है, ऐसा कौन सा देश है, दूसरे देश का नाम आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, जिसका राष्ट्रीय एनिमल क्या होता है, टाइगर होता है। यानी कि इंडिया का तो नेशनल एनिमल टाइगर होता ही होता है, बंगाल टाइगर, साथ ही साथ कौन से दूसरे देश का एनिमल भी टाइगर होता है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। चलिए, इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपको स्टेट रिलेटेड क्वेश्चंस भी देखने को मिलते हैं। जैसे पर्टिकुलर स्टेट का कैपिटल दे दिया जाएगा तो दूसरे स्टेट का नाम दे दिया जाएगा, आपको वहां का उसको क्या बताना होगा, कैपिटल बताना होगा। किसी एक पर्टिकुलर स्टेट से बिलोंग करने वाले किसी ट्राइब का नाम दे दिया जाएगा, दूसरे आपको स्टेट से बिलोंग करने वाले ट्राइब का नाम बताना हो सकता है। डांस पर बेस्ड जो आपके बेसिकली क्लासिकल डांस या फोक डांस होते हैं उनसे रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। किसी अगर हम बात करें फेमस प्लेस या मोनामेंट से रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। स्टेट अगर हम एनिमल की बात करें, जैसे अगर हम सी जी की बात करते हैं तो यहाँ का जो राजकीय पशु है वो कौन सा है, तो वो आपका हो जाता है जंगली भैंसा। ठीक है, ट्री की बात करें तो यहाँ पे आपका जो स्टेट ट्री हो जाता है वो हो जाता है साल। अगर हम यू पी की बात करें तो हो जाता है आपका अशोक। ठीक है, तो इस प्रकार से भी आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं।
इसके अलावा अगर हम बात करें तो प्रोफेशन एंड इंस्ट्रूमेंट्स पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। और अगर इसके अलावा हम बात करें तो मेजरमेंट यूनिट्स, यानी कि अलग अलग यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट्स पर बेस्ड क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें और हर एक टाइप के क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हुए चलेंगे विद एग्जाम्पल, वहाँ पे जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन होगी उसको भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हुए चलेंगे। साथ ही साथ अगर हम बात करें वर्ड एंड एंटोनिम्स, यानी कि अगर हम बात करें शब्द और उसके विलोम शब्द, या हम बात करें शब्द और उसके समानार्थी शब्द, यानी कि वर्ड्स एंड सिनोनिम्स। इसके अलावा अगर हम बात करें तो वेरियस टाइप के जो स्टडीज होते हैं, अध्ययन होते हैं, उनके लिए कौन कौन सी टर्मिनोलॉजी होती है हम लोग यूज करते हैं, उसको भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ अगर हम बात करें जेंडर बेस्ड क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलते हैं। जैसे अगर हम बात करें माउस की तो माउस क्या होता है आपका चूहा, यानी कि मेल। अगर हम बात करें माइस तो माइस इसका हो जाता है फेमिनिन जेंडर। इसी प्रकार अगर हम हॉर्स बोलते हैं तो हॉर्स क्या हो जाता है आपका मस्कुलिन जेंडर। जब हम बात करते हैं मेयर एम ए आर ई तो क्या हो जाता है वो फेमिनिन जेंडर को रिप्रेजेंट करता है। लॉइन का लॉइनेस। इस प्रकार से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ बेसिक बातें हैं जो हमें जानना आवश्यक है, जो बेसिक जानकारी हमें होनी चाहिए एनालॉगी पर बेस्ड क्वेश्चन को आसानी से बना पाने के लिए। जो भी बातें हम लोगों ने डिस्कस की ये सभी आपको हिंदी में यहाँ पर लिखी हुई दिखाई दे रही है, तो किसी को भी बिल्कुल माइंड नहीं करना है कि सर ने केवल यहाँ पे इंग्लिश में डिस्कस किया, हिंदी में नहीं लिखा, तो ये हिंदी में भी आपके पास जानकारी दी गई है। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे सीधे क्वेश्चन की। क्वेश्चन की अगर यहाँ पे हम बात करें तो क्वेश्चन में आपको दिया गया है select the option that is related to the third word in the same way as the second word is related to the first word. For example यहाँ पे आपको दिया गया है rupee, rupee is related to India, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे रुपी की तो रुपी क्या होता है, इंडियन करेंसी। तो पहले आपको करेंसी दिया गया है, फिर आपको क्या दिया गया है, देश दिया गया है। इसी प्रकार यहाँ पे आपको करेंसी दिया गया, अब आपको बताना है कि येन किस देश की क्या है, करेंसी है। तो यहाँ पे आपको अगर हम बात करें ऑप्शन की तो सबसे पहला ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है जापान, यानी कि अगर हम बात करें येन की तो येन जो है वो आपका जापान की क्या होती है, करेंसी होती है। इसी प्रकार अगर हम बात करें टर्की की तो टर्की की जो करेंसी होती है वो क्या होती है, टर्किश लाइरा, ठीक है। बांग्लादेश की अगर हम करेंसी की बात करें तो बांग्लादेश की करेंसी होती है टका। साथ ही साथ अगर हम पाकिस्तान की करेंसी की बात करें तो पाकिस्तान की करेंसी भी क्या होती है, रुपी, पाकिस्तानी रुपी, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं, आपके पास ये इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, आप लोग इसको यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले दिन मैं क्वेश्चन की बात करूं तो जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है डॉग क्या करता है, बाग करता है, ठीक है। तो गोट के लिए आपको बताना है। तो देखो कई बार क्या होता है कि हम लोग दिल पे ले लेते हैं, ईगो पे ले लेते हैं। अब हम इंग्लिश में क्वेश्चन बना रहे हैं तो हम इंग्लिश में ही बनाएंगे, हिंदी में देखेंगे नहीं, और अगर हम हिंदी में बना रहे हैं तो इंग्लिश में देखेंगे नहीं। तो कई बार जानकारियां ऐसी होती है कि अगर हमें इंग्लिश में कोई जानकारी नहीं समझ में आ रही तो हमें हिंदी में हो सकता है वो जानकारी आसानी से समझ में आ जाए। जैसे कि इस पर्टिकुलर अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो कुत्ता क्या करता है, भौंकता है, तो बकरी क्या करती है, मिमियाती है। ऑब्वियस सी बात है, मिमियाना यहाँ पे आप देख करके आसानी से आंसर मार्क कर सकते हैं।
लेकिन इंग्लिश में हो सकता है आपको चीज़ें ना समझ में आए, तो बिल्कुल दिल पे ईगो पे नहीं लेना है। अगर आपको इंग्लिश में बात नहीं समझ में आ रही तो आप हिंदी में देख सकते हैं। हालांकि बिल्कुल कॉमन सी टर्मिनोलॉजी है, आप सभी लोगों को पता होगी। तो अगर हम बात करें डॉग की, तो डॉग क्या करता है, बार्क करता है। गोट क्या करती है, ब्लीट करती है। तो आपको बताना है गोट के अलावा कौन सा आपका एनिमल है जो क्या करता है, ब्लीट साउंड प्रोड्यूस करता है। इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे तो आंसर तो हो जाएगा आपका क्या, ऑप्शन नंबर ए। हॉल की बात करें तो हॉल बेसिकली यहाँ पे जो आपका साउंड प्रोड्यूस करता है वो करता है आपका वोल्फ। वोल्फ के अलावा फॉक्स भी आप देख सकते हैं, फॉक्स के लिए बार्किंग भी आपको देखने को मिल जाएगा और हॉल भी देखने को मिल जाएगा। ग्रंट की अगर हम बात करें तो ग्रंट जो साउंड प्रोड्यूस किया जाता है वो किया जाता है किसके द्वारा, पिग के द्वारा। और आपको कैमल के द्वारा भी ग्रंट का साउंड मिल जाएगा देखने को कि कैमल प्रोड्यूस ग्रंट, ठीक है। ने की बात करें तो ये साउंड जो प्रोड्यूस किया जाता है, यानी हिनहिनाना की अगर हम बात करें तो ये साउंड प्रोड्यूस किया जाता है किसके द्वारा, हॉर्स के द्वारा, ठीक है। तो ये भी आपके पास बेसिक जानकारी लिखी हुई है, इसको भी आप यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है ओटावा और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कनाडा। यानी कि अगर हम बात करें ओटावा की तो ओटावा क्या है, राजधानी है किसकी, कनाडा की। तो इसको आप याद कैसे रख सकते हैं, कैनेडियन लाइक्स ओट्स, यानी कि कैनेडियन क्या करते हैं, ओट्स लाइक करते हैं। तो कनाडा की जो कैपिटल है वो क्या हो जाएगी, ओटावा हो जाएगी। और अगर हम बात करें कैनबरा की तो ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियन लाइक्स कैडबरी, तो ऑस्ट्रेलियन क्या करते हैं, कैडबरी लाइक करते हैं। तो कैडबरी यानी कि हम बात करें यहाँ पे कैनबरा की तो कैनबरा किसकी कैपिटल हो जाएगी, कैनबरा हो जाएगी आपकी ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल। ध्यान दीजिए ऑस्ट्रिया अगर आपको देखने को मिले तो ऑस्ट्रिया की कैपिटल क्या है, वियना, ठीक है। ऑस्ट्रिया की कैपिटल क्या है, वियना। अर्जेंटीना यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, तो अर्जेंटीना की अगर हम बात करें तो अर्जेंटीना की जो कैपिटल होती है वो क्या होती है, ब्यूनोस आयरिस। अर्जेंटीना की जो कैपिटल है वो क्या है, उसका नाम ब्यूनोस आयरिस। इसके अलावा अगर हम बात करें स्विट्जरलैंड की तो स्विट्जरलैंड की जो कैपिटल है उसका नाम क्या है, बर्न। बर्लिन भी आपने एक वर्ड सुना होगा, तो बर्न किसकी कैपिटल है, तो बर्न कैपिटल है किसकी, स्विट्जरलैंड की। अगर हम बात करें बर्लिन की तो Berlin is the capital of Germany, Berlin जो है वो जर्मनी की कैपिटल है। बात करें अगर हम श्रीलंका की तो श्रीलंका की जो कैपिटल है वो क्या है, श्री जयवर्धने जयवर्धनेपुरा कोट्टे, ठीक है। श्रीलंका की जो अभी रिसेंट में आपको कैपिटल देखने को मिलेगी वो क्या मिलेगी, श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। तो ये इंफॉर्मेशन भी आपके पास यहाँ पे लिखी हुई है, आप इसको आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अब यहाँ पे हम वेरियस स्टडी से रिलेटेड कुछ जानकारी को क्या करेंगे, जानेंगे और सीखेंगे, जिन पर बेस्ड आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस क्वेश्चन के अलावा।
तो जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करें, सबसे पहले आपको लिखा है ऑर्निथोलॉजिस्ट। ऑर्निथोलॉजिस्ट की अगर हम बात करें तो जो बर्ड्स का क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं, उनको बोलते हैं ऑर्निथोलॉजिस्ट और इसके अध्ययन को बोला जाता है ornithology. In the same अगर हम बात करें एंटेमोलॉजी, तो जैसे कि अगर मैं यहाँ पे बात करूं, अभी मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि दिल पे नहीं लेना है और हमें कोई जानकारी अगर नहीं समझ में आती है तो हम इंग्लिश में अगर क्वेश्चन को बनाना प्रेफर करते हैं तो कई बार हमें हिंदी भी देख लेना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कीट विज्ञान शास्त्री, तो ऑब्वियस सी बात है किसका अध्ययन करेंगे, कीटों का ही अध्ययन करेंगे। तो यहाँ पे आप आसानी से आंसर मार्क कर सकते थे। अगर इंग्लिश में आपको इसकी टर्मिनोलॉजी नहीं पता है तो आप थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं, ठीक है। तो एंटेमोलॉजिस्ट की अगर हम बात करें तो जो क्या करते हैं, इंसेक्ट्स पर अध्ययन करते हैं, उनको बोलते हैं एंटेमोलॉजिस्ट, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें स्नेक, स्नेक का जो अध्ययन करते हैं उनको क्या बोलते हैं, तो उनको बोलते हैं हर्पेटोलॉजिस्ट। यानी कि हर्पेटोलॉजिस्ट की अगर हम बात करें तो बेसिकली जो आपके रेप्टाइल्स होते हैं, एम्फीबियंस होते हैं, या अगर हम बात करें इंक्लूडिंग स्नेक, तो इन पर जो अध्ययन करते हैं उनको क्या बोलते हैं, तो उनको बोलते हैं हर्पेटोलॉजिस्ट। और साथ ही साथ अगर हम बात करें जो लोग मछली का अध्ययन करते हैं तो इसको बोलते हैं इक्थोलॉजी। इन दोनों की टर्मिनोलॉजी यहाँ पे आप देख सकते हैं। वेजिटेबल सॉरी वेजिटेशन की अगर हम बात करें वनस्पति की, तो ये आपके बॉटनी के अंतर्गत आता है। तो बोटोनोलॉजिस्ट जो होते हैं वो किसका अध्ययन करते हैं, वो वनस्पतियों का अध्ययन करते हैं। और अगर हम बात करें यहाँ पे, जैसे कि मैंने कहा स्नेक और फिश के लिए जो टर्मिनोलॉजी है वो यहाँ पे आप स्क्रीन पे अपने देख पा रहे हैं, इसको आप नोट डाउन करके लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा वेरियस टाइप के स्टडीज को हम लोग यहाँ पे और क्या करेंगे, एड ऑन करके सीखेंगे कि किस स्टडी को हम क्या बोलते हैं, ठीक है। जैसा कि आप स्क्रीन पे अपने देख पा रहे हैं, तो वन बाय वन यहाँ पे हम लोग हर एक को डिस्कस करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है एग्रोस्टोलॉजी, तो जो स्टडी ऑफ ग्रास होता है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं एग्रोस्टोलॉजी। इसके अलावा अगर हम बात करें एस्ट्रोजियोलॉजी, तो सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि जियोलॉजी किसको बोलते हैं। तो जियोलॉजी जो बोलते हैं वो बोलते हैं भूगर्भ शास्त्र, यानी कि जमीन के अंदर जो भी हमें दफन चीजें मिलती हैं उसके ऊपर जो अध्ययन किया जाता है उसको बोलते हैं भूगर्भ शास्त्री, ठीक है। उनका जो अध्ययन करते हैं उनको बोलते हैं भूगर्भ शास्त्री, जो कि आपका जियोलॉजी के अंतर्गत आता है। और अगर हम बात करें एस्ट्रोलॉजी की, तो एस्ट्रोलॉजी आपका क्या होता है, तो एस्ट्रोलॉजी होता है आपका वास्तुशास्त्र, ठीक है। तो एस्ट्रोलॉजी और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है एस्ट्रोजियोलॉजी। और साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पे एस्ट्रोनॉमी की, तो एस्ट्रोनॉमी आपका क्या होता है, खगोल शास्त्र होता है। तो बेसिकली यहाँ पे अगर हम बात करें एस्ट्रोजियोलॉजी की, तो एस्ट्रोजियोलॉजी जो आपका खगोलीय पिंडों का जो अध्ययन होता है उसको बोलते हैं एस्ट्रोजियोलॉजी, यानी कि the study of geology, the study of geology of celestial bodies, यानी कि खगोलीय अगर हम पिंडों की बात करें तो उनके अध्ययन को बोला जाता है एस्ट्रोजियोलॉजी। बेसिकली ये पहले क्या हुआ करता था, खगोल शास्त्र का पार्ट हुआ करता था। जब तक कि क्या हुआ, हमारा अंतरिक्ष पे जाना संभव नहीं था, तब तक ये खगोल शास्त्र का पार्ट था। लेकिन अब जब मनुष्य अंतरिक्ष में जा सकता है तो ये किसका पार्ट हो गया, कहीं ना कहीं अगर बात करें तो ये जियोलॉजी का भी आपको पार्ट देखने को मिलता है, भूगर्भ शास्त्र का आपको पार्ट देखने को मिलता है। यानी कि एस्ट्रोजियोलॉजी का मतलब क्या होता है यहाँ पे, the study of geology of celestial bodies, ठीक है। चलो ब्रोमेटोलॉजी की अगर हम बात करें तो किसको बोलते हैं? Study of food. Cardiology पता ही होगा आपको, कॉमन टर्मिनोलॉजी है, the study of heart. इसके अलावा अगर हम बात करें डेंडोक्रोनोलॉजी, डेंडोक्रोनोलॉजी का मतलब क्या होता है? तो यहाँ पे क्रोनोलॉजी की अगर हम बात करें तो इसका मतलब ही क्या होता है आपके छल्ले, क्रोनो का मतलब ही यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा किससे संबंधित, छल्लों से संबंधित। तो डेंडोक्रोनोलॉजी का जैसा कि आप यहाँ पे मीनिंग देख पा रहे हैं, the study of the ages of trees and records in their rings, ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसको आप लोग यहाँ पे इमेज के सहायता से भी समझ सकते हैं अपने स्क्रीन पे। तो ट्रीज में ये जो छल्ले आपको बने हुए दिखाई देते हैं, ये जो रिंग्स बने हुए दिखाई देते हैं, इसके बेसिस पे क्या जानकारी मिलती है कि ये पेड़ कितना पुराना है, इसके बेसिस पे ये जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। यानी कि अगर हम बात करें डेंडोक्रोनोलॉजी की तो क्या होता है, the study of the ages of trees and the records of their rings, ठीक है। यानी कि पेड़ की आयु के संबंध में जो भी जानकारी है वो किसके अंतर्गत आती है, डेंडोक्रोनोलॉजी के। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे तो आपको देखने को मिल रहा है एंटोमोलॉजी, जैसा कि आपने क्वेश्चन में देखा स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, यानी कि कीटों के अध्ययन को बोलते हैं आ, क्या, entomology. Haematology study of blood हो गया। लिथोलॉजी, लिथो लिथ का मतलब ही क्या होता है आपका, लिथ का मतलब ही आपका होता है स्टोन। यानी कि अगर हम लिथोलॉजी की बात करें, स्टोन एज की बात करें तो स्टोन एज को हम लोगों ने तीन भागों में बांटकर पढ़ा है, पहला लिथिक एज, मेसोलिथिक एज और नियोलिथिक एज, ठीक है। पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। तो लिथोलॉजी से मतलब क्या है आपका, स्टडी ऑफ रॉक्स या फिर स्टोन। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें neurology, the study of nerves. Odontology study of teeth. Next one oncology study of cancer. Ophthalmology यानी कि क्या होता है, स्टडी ऑफ आईज, आंखों से संबंधित जो भी अध्ययन होता है उसको बोलते हैं ऑप्थेल्मोलॉजी। और ऑर्निथोलॉजी क्या होता है, स्टडी ऑफ बर्ड्स। और वायरोलॉजी स्टडी ऑफ वायरसेस, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी थी जिस पर बेस्ड आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं यहाँ पे हम लोग आगे। अगले यहाँ पे हम क्वेश्चन की बात करें तो अगले क्वेश्चन में यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है word depression. Depression is related to mood in the same way insomnia. Insomnia की अगर हम बात करें तो बेसिकली क्या होता है आपका स्लीप डिसऑर्डर, ठीक है। यानी कि जो नींद ना आने की समस्या होती है उसको क्या बोलते हैं, इंसोम्निया। तो ये किससे संबंधित हो गया, तो ऑब्वियस सी बात है किससे संबंधित होगा आपका, स्लीप से, यानी कि निद्रा से या नींद से संबंधित होगा क्या, इंसोम्निया। आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। जैसे कि अगर हम बात करें नेकलेस की, तो नेकलेस अगर हम बात करें यहाँ पे आपको दिया गया गोल्ड, तो गोल्ड क्या है, नेकलेस का कहीं ना कहीं हम बात करें तो Necklace is made up of gold आप बोल सकते हैं, यानी कि नेकलेस जो है वो गोल्ड से क्या किया जाता है, बनाया जाता है। उसी प्रकार यहाँ पे आपको बताना है जो यहाँ पे दिए गए आपके आ, मतलब जो सेकंड आपको यहाँ पे वर्ड दिया गया है उसका इस्तेमाल करके इनमें से कौन सा वाला जो पहला वाला वर्ड है जो कि क्या किया जाता है, फॉर्म किया जा सकता है। ठीक है, जैसे कि अगर हम बात करें लॉन, तो क्या लॉन से घास बनता है? जी नहीं। क्या हम बात करें अगर रिवर, तो क्या रिवर फॉर्म करती है महासागर को? तो जी नहीं। इसी प्रकार अगर हम बात करें क्ले की, तो पॉटर जो है वो क्ले का यूज करके आपके बर्तन बनाता है, लेकिन यहाँ पे क्या क्ले पॉटर को बनाती है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। लेकिन हम बात करें वुड पल्प, लकड़ी की जो लुगदी होती है उसका इस्तेमाल करके हम कागज जरूर बनाते हैं। तो यहाँ पे जो आपका आंसर हो जाएगा वो बनेगा आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगले क्वेश्चन की यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका मेजरमेंट यूनिट पर बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पे हम लोग मेजरमेंट यूनिट्स की भी बात करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आपको दिया गया जिस प्रकार महासागर का संबंध तालाब से है, यानी कि अगर हम बात करें महासागर की तो महासागर के रेस्पेक्ट में जो आपका तालाब है कहीं ना कहीं वो वाटर की क्या है, बहुत छोटी सी एक इकाई है, वाटर बॉडी है, काफी छोटी सी वाटर बॉडी है। किसके कंपैरिजन में? महासागर के कंपैरिजन में। इन the same अगर हम बात करें यहाँ पे किलोमीटर की, तो किलोमीटर क्या है आपका, दूरी मापने की एक इकाई है, या आप कह सकते हैं कि लेंथ मापने की एक इकाई है। बेसिकली हम लोग किलोमीटर में दूरी ही नापते हैं। तो यहाँ पे आपको दूरी या फिर यहाँ पे लेंथ मापने की कुछ इकाइयाँ दी गई हैं। तो हमें बताना है कि किलोमीटर के रेफरेंस में जो सबसे छोटी यानी कि काफ़ी छोटी जो इकाई है उसको हमें क्या करना है, यहाँ पे प्रिफर करना है। तो जैसा कि मीटर आपको दिया गया है, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे थाउजेंड मीटर इक्वल्स टू क्या होता है, वन किलोमीटर। मिलीमीटर आपको दिया गया है, ठीक है, मिलीमीटर क्या है, मीटर के रेस्पेक्ट में उससे छोटी इकाई है। तो यहाँ पे फिर आपको सेंटीमीटर दिया गया है, डेसीमीटर दिया गया है। तो इसका अगर हम प्रॉपर सीक्वेंस की बात करें तो क्या होता है, hecto kilo day, deca hecto kilo deci centi milli. ये चार्ट आपके स्क्रीन पे आ चुका है। तो डेका हेक्टो किलो, डेका क्या होता है, ten to the power one. इसके अलावा अगर हम बात करें डेका के बाद आपको देखने को मिल रहा है हेक्टो, तो हेक्टो क्या होता है, ten to the power two. फिर इसके बाद अगर हम बात करें किलो की तो क्या हो जाएगा, ten to the power three. इसके आगे आप मीटर लगा दीजिए, ग्राम लगा दीजिए, जो भी आपको लगाना है लगा दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने कहा डेका हेक्टो किलो, फिर उसके बाद आता है डेसी सेंटी मिली। तो अगर हम बात करें किलो के रेफरेंस में यहाँ पे जो आपको दिए गए ऑप्शन हैं उनमें सबसे छोटी जो आपको यूनिट दिखाई दे रही है वो क्या दिखाई दे रही है, वो आपको दिखाई दे रही है मिली। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे मीटर की, तो आपको मिलीमीटर जो है वो किलोमीटर के रेफरेंस में काफी छोटी यूनिट दिखाई दे रही, तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। इसी को हम लोग क्या करेंगे, प्रीफर करेंगे। जैसा कि महासागर के संबंध में अगर हम बात करें तो जो तालाब है वो आपका क्या है, काफी छोटी इकाई है, काफी छोटी यूनिट है। उसी प्रकार किलोमीटर के संबंध में जब हम बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, मिलीमीटर आपका काफी छोटी इकाई है, छोटी यूनिट देखने को मिलेगी। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो अगले प्रश्न में यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है जिस प्रकार खिलाड़ी का संबंध टीम से है उसी प्रकार जहाज का संबंध किससे है ये आपको बताना है। तो जहाजों का क्या होता है, बेड़ा होता है। जहाजों के बेड़ा की अगर हम बात करें तो उसको हम लोग राफ्ट या फिर अगर हम बात करें इसके अलावा तो फ्लीट के नाम से भी जानते हैं। अगर यहाँ पे आपको ऑप्शन में फ्लीट दिया होता तो हम लोग क्या करते, फ्लीट ऑप्शन को भी यहाँ पे प्रीफर करते राफ्ट की जगह पे। ठीक है, अगर राफ्ट की जगह फ्लीट भी लिखा हुआ होता तो ये आपका क्या बनता, आंसर बनता। तो जहाजों का क्या होता है, बेड़ा होता है। यानी कि बेसिकली यहाँ पे जो आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है वो कलेक्टिव नाउन्स पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे कलेक्टिव नाउन से रिलेटेड वेरियस इंफॉर्मेशन को हम लोग वेरियस इंफॉर्मेशन को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं question based on collective noun. तो चलिए फटाफट यहाँ पे कुछ वर्ड्स को हम लोग डिस्कस करते हैं, यानी कि इनके लिए कौन कौन सी टर्मिनोलॉजी होती है। तो जैसे कि अगर हम बात करें सिंगर्स की, तो सिंगर्स के ग्रुप को क्या बोलते हैं, choir of singers, class of students, company of actors, congregation of worshippers. तो आप लोग सत्संग अगर गए होंगे तो सत्संग को क्या बोलते हैं, बेसिकली हम लोग जैसे बहुत सारे जब जहाँ पे डिवोटीज इकट्ठा होते हैं तो उनको क्या बोलते हैं, कॉन्ग्रीगेशन। ठीक है, तो सत्संग वगैरह में आप लोगों ने देखा होगा। क्रू ऑफ सेलर्स, तो सेलर किसको बोलते हैं, तो सेलर बोलते हैं यहाँ पे जो लोग शिप को चलाते हैं उनको बोलते हैं सेलर। तो इनके ग्रुप्स को क्या बोलते हैं, क्रू बोलते हैं। क्राउड ऑफ पीपल, लोगों की क्या होती है, भीड़ होती है। Gang of prisoners, host of angels, line of king. तो लाइन ऑफ किंग्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यानी कि राजा लोगों के जो समूह होता है उसको बोलते हैं लाइन ऑफ किंग्स। इसी प्रकार आप लोगों ने डायनेस्टी ऑफ किंग भी सुना होगा, तो डायनेस्टी ऑफ किंग और लाइन ऑफ किंग में क्या डिफरेंस है ये आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। मॉब ऑफ राइटर्स, तो जैसे कि आप लोगों ने यहाँ पे पढ़ा crowd of people, crowd of people, और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है मॉब ऑफ राइटर्स। तो अगर हम बात करें क्राउड में भी क्या होती है, लोगों की भीड़ होती है, और मॉब में भी क्या होती है, लोगों की भीड़ होती है। दोनों में बेसिकली जो आपका डिफरेंस है, यहाँ पे जो आपके पीपल होंगे वो काफ़ी क्या होंगे, एग्रेसिव होंगे, उग्र होंगे, जबकि यहाँ पे आपके लोग जो है वो उग्र हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। यानी कि मॉब का मतलब ही होता है क्या, एग्रेसिव क्राउड। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो मॉब क्या होता है, उग्र लोगों की या विद्रोहियों की, इस प्रकार के जो व्यक्तियों की जो भीड़ होती है उसको हम लोग बोलते हैं मॉब। पैक ऑफ थीव, अगर हम बात करें थीव्स की तो यहाँ पे क्या टर्मिनोलॉजी हम लोग यूज करेंगे, pack of thieves. Panel of experts, इसी तरीके आप देख सकते हैं patrol of police man, spelling अलग है, पेट्रोल वाली स्पेलिंग यहाँ पे मत समझ लेना। रेजिमेंट ऑफ क्या होता है, सोल, सोल्जर्स होता है, और यहाँ पे स्टाफ स्टाफ ऑफ एम्प्लॉइज। चलिए अगला देख लेते हैं।
आगे की अगर हम यहाँ पे बात करें किंडल ऑफ किटेंस, किटेंस की अगर हम बात करें तो जो आपके बिल्ली के बच्चे होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, किटेंस बोलते हैं। कब्स की अगर हम बात करें तो कब्स का मतलब होता है नोवाइस, या हम लोग जो लायन के बच्चे होते हैं, टाइगर के बच्चे होते हैं, उनको भी हम लोग यहाँ पे कब्स बोलते हैं। तो लेटर ऑफ कब्स हो गया। मर्डर ऑफ क्रोज, कौवों का जो ग्रुप होता है, स्पेलिंग देख लो सेम है बिल्कुल, M U R D E R. अगर हम बात करें कौवों की तो कौवों का जो ग्रुप होता है उसको हम लोग बोलते हैं मर्डर ऑफ क्रोज। इसी प्रकार अगर हम बात करें आउल्स की तो आउल्स यानी उल्लुओं का जो ग्रुप होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पार्लियामेंट। और इस पर बेस्ड आप लोगों ने बहुत सारे मेम्स भी बने हुए देखे होंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करें जो कौवे लोगों का ग्रुप होता है उनको बोलते हैं मर्डर ऑफ क्रोज। इसके अलावा अगर हम बात करें स्ट्रिंग ऑफ हॉर्सेज, जो घोड़े होते हैं उनकी क्या होती है, स्ट्रिंग होती है, श्रृंखला होती है। इसी प्रकार अगर हम यहाँ पे अगले वर्ड की बात करें तो आपको देखने को मिल रहा है बैच ऑफ ब्रेड। तो जब हम बैच ऑफ ब्रेड की बात कर रहे हैं तो बैच ऑफ ब्रेड से क्या मतलब है, जब इसको हम क्या करते हैं इस प्रकार से ये पूरा का पूरा अगर ब्रेड का जो बैच है जब तक ये डिवाइडेड नहीं तब तक इसको हम क्या बोलेंगे, बैच ऑफ ब्रेड। और डिवाइड अगर हो गया तो ये क्या हो जाएगा, स्लाइस ऑफ ब्रेड। इसी प्रकार बैटरी ऑफ गन्स, ठीक है, यानी कि अगर हम बात करें गन्स की तो मल्टीपल गन्स को हम लोग अगर ग्रुप की कलेक्शन की बात करें तो क्या हो जाएगा, battery of guns. Block of flats, आप लोगों ने पढ़ा होगा A block, B block, C block, इस तरीके से एड्रेसेस आपको देखने को मिलते हैं। तो वहां पे क्या होते हैं, ग्रुप ऑफ फ्लैट्स होते हैं, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम बात करें book of notes, bouquet of flowers, cloud of bananas, यहाँ पे आपको एक वर्ड देखने को मिल रहा है क्लाउड ऑफ बनानाज, इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे। क्लाउड ऑफ बनानाज यानी कि बनाना के लिए जो यहाँ पे टर्मिनोलॉजी आपको देखने को मिल रही है, क्लाउड ऑफ बनाना देखने को मिल रही है। फ्लीट ऑफ शिप्स, जैसा कि मैंने बताया था कि राफ्ट की जगह पे यहाँ पे अगर आप फ्लीट देखने को मिलता है तो फ्लीट भी हम क्या करते हैं, आंसर यहाँ पे मार्क करते हैं या प्रीफर करते हैं राफ्ट की जगह पे, ठीक है। हेल ऑफ बुलेट्स, तो हेल का मतलब क्या होता है बेसिकली, अगर हम हेल की बात करें तो हेल का मतलब होता है ओले, और यहाँ पे हेल ऑफ बुलेट्स कहने का सेंस ये है कि गोलियों की बौछार आप लोगों ने सुना होगा, तो यानी कि बुलेट जो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं वो किसकी कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं गोलियों की। हैंड ऑफ बनाना, तो यहाँ पे आपको देखने को मिला क्लाउड ऑफ बनाना, फिर यहाँ पे आपको देखने को मिला हैंड ऑफ बनाना। इसके अलावा अगर हम बात करें बनाना के लिए जो टर्मिनोलॉजी यूज होती है वो आपका बंच ऑफ बनाना भी यूज होता है, तो इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे, इनके बीच में डिफरेंस क्या है इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। हेज ऑफ बुशेज, यानी कि अगर हम बात करें झाड़ियों की तो आप लोगों ने देखा होगा बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, झाड़ियों के जो वॉल एक तरीके से बनाते हैं इस तरीके से रास्ते वगैरह, तो वो क्या होता है आपका हेज ऑफ बुशेज होता है। फिर यहाँ पे आपको पैकेट ऑफ लेटर्स दिखाई दे रहा है। बात कर लेते हैं यहाँ पे cloud of banana, cloud of banana बोलते किसको है, या फिर अगर यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है हैंड ऑफ बनाना, तो हैंड ऑफ बनाना और क्लाउड ऑफ बनाना के बीच में क्या डिफरेंस है। इसके अलावा मैंने बताया आपको बंच ऑफ बनाना भी होता है, इसके अलावा आपका फिंगर ऑफ बनाना भी होता है, तो हर एक में यहाँ पे हम लोग डिफ्रेंशिएट करके देखते हैं किसको क्या बोलते हैं।
चलिए, तो ये जैसे कि आपको यहाँ पे एक इमेज दिखाई दे रही, तो ये किसके लिए है टर्मिनोलॉजी, तो यहाँ पे आप इसको बोल सकते हैं क्लाउड ऑफ बनाना। किसके लिए है? Cloud of banana. तो जब इस प्रकार से आपको जो बनाना है रखे हुए दिखाई दे रहे हैं, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे क्लाउड ऑफ बनाना। इसके अलावा अगर यहाँ पे जो आपको अगला इमेज दिखाई दे रहा है, इसके लिए हम लोग टर्मिनोलॉजी यूज करेंगे। यहाँ पे ये हो जाएगा आपका बंच ऑफ बनाना। और इन क्लाउड में से जब किसी एक को हम क्या करेंगे, पिक कर लेंगे लाइक this, तो ये हो जाएगा आपका हैंड ऑफ बनाना। इसको हम लोग बोलेंगे इसको हम लोग बोलेंगे हैंड ऑफ बनाना। और इसमें से भी जब हम किसी एक को क्या कर लेंगे, पिक कर लेंगे, तो वो क्या हो जाएगा आपका फिंगर ऑफ बनाना। तो ये जानकारी आप लोगों को अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कम से कम इतना ज़रूर करिएगा। चलिए कमेंट करके ये भी बताइएगा कि इनमें से कौन सी जानकारी आपको पहले से थी या कौन सी जानकारी आपको बहुत ज़्यादा अमेजिंग या इंटरेस्टिंग लगी। बात करते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है सिपाही का संबंध सुरक्षा से है, उसी प्रकार जैसे किसान का संबंध किससे है। तो अगर हम बात करें सिपाही का संबंध, एग्जाम में आपके पूछा गया क्वेश्चन है, तो किसान का संबंध किससे, सिपाही हमें क्या करते हैं, सुरक्षा प्रदान करते हैं। तो सिपाही का संबंध अगर बात करें बेसिकली किसके लिए होता है, तो वो सिक्योरिटी के लिए होते हैं। तो यहाँ पे किसान की अगर हम बात करें तो किसान का जो बेसिक बेसिकली जो काम है वो क्या है, एग्रीकल्चर, यानी कि यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, कृषि, ऑप्शन नंबर बी। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, choose the one out of the four given alternatives which mentions the quality common to the three given words। यानी कि इस बार जो क्वेश्चन पूछने का तरीका है वो थोड़ा सा आपका अलग है। इस प्रकार से भी आपको क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल सकता है। यानी कि यहाँ पे जो आपको तीन वर्ड्स दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है लॉयन, टाइगर और लिपर्ड, तो इन दोनों का जो बेसिक क्वालिटी है वो यहाँ पे चार विकल्पों में से आपको चुनना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, शाकाहारी, मांसाहारी, सर्कस या फिर चिड़ियाघर। तो अगर हम बात करें इन तीनों में जो बेसिक क्वालिटी है जो हम लोग यहाँ पे प्रिफर करेंगे वो क्या होगा। देखो अब लायन है तो जरूरी नहीं कि वो क्या हो सर्कस में हो, या जरूरी नहीं कि वो चिड़ियाघर में हो, होते हैं, लेकिन लायन है तो ये मस्ट होगा कि वो क्या होगा, मांसाहारी होगा, चाहे वो चिड़ियाघर में रहे, चाहे वो आपका क्या रहे सर्कस में रहे या फिर जंगल में रहे, ये डेफिनेट है कि वो क्या होगा, मांसाहारी होगा। In the same way tiger अगर आपका चिड़ियाघर में है, सर्कस में है या फिर जंगल में है, जहां भी रहे, लेकिन वो क्या होगा, मांसाहारी होगा। और यही चीज अप्लीकेबल होती है आपके किसके ऊपर, लिपर्ड यानी कि तेंदुए के ऊपर। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी।
अगले अगर यहाँ पे हम क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन में आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है किरोसिन, पेट्रोल और डीजल। तो इन तीनों में कॉमन क्या है कि तीनों के तीनों जो आपके दिए गए वर्ड हैं ये क्या है आपके फ्यूल है। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये भी एक अमेजिंग फैक्ट है कि किरोसिन को हम लोग मिट्टी का तेल क्यों कहते हैं, इस पे भी आप लोग अपनी राय ज़रूर रखेंगे। अगर आपको पता हो तो ज़रूर यहाँ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि किरोसिन को हम लोग यहाँ पे मिट्टी का तेल या घासलेट इसका नाम कैसे पड़ा। ठीक है, तो इसके पीछे भी बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, थोड़ा सा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। जहाँ तक मुझे जानकारी है कि गैस लाइट बोला जाता था, जैसे कि ये ये फ्यूल लाइट के तौर पे यूज़ होता था, तो जब इंडिया में आया तो गैस लाइट से उसका नाम धीरे धीरे बिगड़ते बिगड़ते घासलेट पड़ा, ऐसा मुझे जानकारी है। इसके अलावा कुछ और इसके पीछे का तथ्य हो और अगर आपको इसकी जानकारी हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। चलिए नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो आपका अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है एट, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है टी, और यहाँ पे आपको टॉप के लिए बताना है कि गिवन ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो इसको आप मीनिंगफुल वर्ड के अंतर्गत भी रख सकते हैं, नॉन मीनिंगफुल वर्ड के अंतर्गत भी रख सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें तो ए टी ई है, फिर उसके बाद यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है टी ई ए, यानी कि एट से हमने जो दूसरा वर्ड बनाया वह भी क्या है, एक मीनिंगफुल वर्ड बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो एक तो इसका तरीका ये होता है कि आप इसको मीनिंगफुल वर्ड के बेसिस पे बनाइए, दूसरा इसका तरीका ये होता है कि इसको पोजीशन के बेसिस पे बनाइए कि जिस लेटर की पोजीशन जिस तरीके से हमने चेंज करी है यहाँ पे भी हम क्या करेंगे उस पर्टिकुलर पोजीशन के लेटर का प्लेस हम चेंज कर देंगे। जैसे कि अगर हम बात करें यहाँ पे केवल फर्स्ट वाले को उठा के हमने क्या बना दिया, लास्ट बना दिया। तो एक तो तरीका ये था कि अगर इसको हम मीनिंगफुल वर्ड बनाते तो मीनिंगफुल वर्ड इसका बनता पी ओ टी, और दूसरा अगर पोजीशन के अकॉर्डिंग हम इसको बनाते तो बनता ओ पी टी। और यहाँ पे इत्तेफाक की बात यह है कि ओ पी टी भी आपका क्या होता है, मीनिंगफुल वर्ड होता है, और पी ओ टी भी क्या होता है, आपका मीनिंगफुल वर्ड होता है। तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, जो प्रेफरेंस देंगे वो हम क्या देंगे, position as well as meaningful word, दोनों ही जहां पे आपको मिल रहा है आप उस ऑप्शन को क्या करेंगे, प्रेफर करेंगे। यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओ पी टी। हालांकि ऑप्शन में आपको पी ओ टी और ओ पी टी दोनों ही देखने को मिल रहे हैं, लेकिन हमारा जो प्रेफरेंस होगा वो क्या हो जाएगा, ओ पी टी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी के साथ हम लोग यहाँ पे जाएंगे। नेक्स्ट वन अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो एफ से आपको यहाँ पे F G E H J दिखाई दे रहा है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे बी की तो ये होता है छः, ये होता है दो यानी कि माइनस चार, ये होता है सात, ये होता है तीन यानी कि माइनस चार, पाँच से माइनस चार करोगे तो एक, और आठ से माइनस चार करोगे तो चार, और दस से माइनस चार करोगे तो छः, यानी कि सब में आपको क्या देखने को मिला, माइनस फोर। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, सब में माइनस फोर करेंगे तो बाईस से माइनस चार करोगे तो हो जाएगा अट्ठारह, यानी कि ये ऑप्शन कैंसिल, ये ऑप्शन कैंसिल। तेईस से माइनस चार करोगे तो उन्नीस, फिर उसके बाद इक्कीस से माइनस चार करोगे तो सत्रह, आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चौबीस से माइनस चार करोगे तो बीस, और छब्बीस से माइनस चार करोगे तो बाईस, जो कि प्लेस वैल्यू होती है किसकी, वी की।
बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यहाँ पे अगर हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे दिया है ए और यहाँ पे दिया है सी, यानी कि प्लस टू, एक से तीन हो गया, आठ से ग्यारह हो गया यानी कि प्लस थ्री, पंद्रह से उन्नीस हो गया यानी कि प्लस फोर, और सोलह से इक्कीस हो गया यानी कि plus five. In the same way जब यहाँ पे हम दो में क्या करेंगे, प्लस दो करेंगे तो मिल जाएगा चार, यानी कि मिलेगा डी। ये ऑप्शन कैंसिल, ये ऑप्शन कैंसिल। दस में तीन जोड़ेंगे तो हो जाएगा तेरह, यानी कि ये ऑप्शन भी कैंसिल। आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। इसको वेरीफाई कर सकते थे, तेरह में चार जोड़ोगे तो सत्रह और छः में पाँच जोड़ोगे तो ग्यारह, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि हम प्रश्न की बात करें तो नंबर पर बेस्ड आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिल रहा है नाइन is to eighty, यानी कि नौ का संबंध जिस प्रकार अस्सी से उसी प्रकार अट्ठानवे का संबंध यहाँ पे किस नंबर से होगा। तो अगर हम बात करें नाइन की तो हमें पता है नाइन का स्क्वायर क्या होता है, नाइन का स्क्वायर होता है इक्यासी, और इसमें से हम माइनस वन कर दें तो नंबर मिल जाएगा हमें अस्सी। तो क्या सेम अप्लीकेबल हमें अट्ठानवे पे भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो मैंने यहाँ पे डिस्कस किया आप लोगों के साथ कि नब्बे से लेकर के एक सौ दस के बीच के नंबर्स का स्क्वायर कैसे निकालें, यानी कि अट्ठानवे के स्क्वायर की अगर हम बात करें तो सौ से कितना कम है, दो कम है, तो अट्ठानवे में से हम लोग दो घटा लेते हैं तो हो जाएगा छियानवे। और दो के स्क्वायर की बात करें तो कितना हो जाएगा जीरो फोर, तो नाइन सिक्स जीरो फोर और माइनस एक अगर इसमें से हम कर देते हैं तो हमें जो नंबर मिल जाएगा वो मिल जाएगा नाइन सिक्स जीरो थ्री, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में क्लियरली देखने को मिल रहा है। तो यही वजह थी कि मैंने आपसे कहा कि स्क्वायर और क्यूब से आपका कमांड होना चाहिए, कि आ, साथ ही साथ स्क्वायर रूट्स भी आपको पता होनी चाहिए। स्क्वायर रूट में कोई वैल्यू लिखा है तो आपको पता होना चाहिए कि ये परफेक्ट स्क्वायर है और किस नंबर का स्क्वायर है, इसको कैसे आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो आपको दिखाई दे रहा है सिक्स फोर वन फाइव और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है फाइव थ्री जीरो फोर। तो अगर हम बात करें तो ये देखो सिक्स से हो जा रहा है फाइव, फोर से हो जा रहा है थ्री, वन से हो जा रहा है जीरो और फाइव से हो जा रहा है फोर, यानी सब में क्या हो रहा है माइनस वन। तो सात से हो जाएगा छः, सब में दिखाई दे रहा है, आठ से हो जाएगा सात, ये ऑप्शन कैंसिल, ये ऑप्शन कैंसिल, नौ से हो जाएगा आठ, यानी कि छः से हो जाएगा पाँच। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है सिक्सटी फोर और यहाँ पे मिल रहा है फाइव थर्टीन, यहाँ पे मिल रहा है वन फोर्टी फोर। तो सिक्सटी फोर और वन फोर्टी फोर की बात करें तो देखते ही समझ में आ जाना चाहिए आपको कि ये नंबर्स कैसे हैं, परफेक्ट स्क्वायर हैं। सिक्सटी फोर की बात करें तो किसका स्क्वायर है, सिक्सटी फोर आपका एट का स्क्वायर है, और अगर हम बात करें वन फोर्टी फोर की तो किसका स्क्वायर है, ट्वेल्व का स्क्वायर है। साथ ही साथ अगर हम बात करें फाइव हंड्रेड थर्टीन की तो हमें पता है कि आठ का क्यूब कितना होता है, तो आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह और यहाँ पे आपको प्लस वन देखने को मिल रहा है। इसी प्रकार अगर हम बारह के क्यूब की बात करें तो बारह का क्यूब कितना होता है सत्रह अट्ठाईस, और प्लस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा सत्रह उनतीस। तो जब आप अच्छे खासे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं, ये कुछ बेसिक बातें अगर आपको पता है तो आपको नंबर देखते ही यहाँ पे आसानी से समझ में आ जाते हैं कि यहाँ पे बेसिकली लॉजिक क्या लग रहा है, यानी कि कॉन्सेप्ट हमारा क्या होना चाहिए क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें आंसर की तो आंसर हो जाएगा आपका सत्रह उनतीस, ऑप्शन नंबर बी। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो अगला अगर हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ट्वेल्व सिक्सटी और यहाँ आपको दिखाई दे रहा है सिक्सटीन। तो ट्वेल्व का रिलेशन जिस प्रकार यहाँ पे सिक्सटी से आपको देखने को मिल रहा है, उसी प्रकार सिक्सटीन का रिलेशन यहाँ पे किससे होगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें ट्वेल्व की तो ट्वेल्व आपका सिक्स का मल्टीपल है, यानी कि अगर हम बात करें और सिक्सटी भी आपका ट्वेल्व का मल्टीपल है। तो अगर हम बात करें ट्वेल्व फाइव ज़ा कितना होता है, सिक्सटी होता है, तो सिक्सटीन फाइव ज़ा कितना हो जाएगा, तो सिक्सटीन फाइव ज़ा हो जाएगा एट्टी, जो कि आपको किसी भी ऑप्शन में दिखाई नहीं दे रहा है। तो जैसा कि हमने कहा सिक्सटी जो है वो ट्वेल्व का मल्टीपल है, तो हम देख लेते हैं यहाँ पे क्या बाकी के नंबर सिक्सटीन के मल्टीपल देखने को मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं। तो अगर हम बात करें दो सौ दस की तो दो सौ दस आपका सिक्सटीन का मल्टीपल नहीं है। बात करें एक सौ बारह की तो सोलह पंचे अस्सी, सोलह दूनी बत्तीस, यानी कि एक सौ बारह आपका क्या है, एक सौ बारह आपका सिक्सटीन का मल्टीपल है। एक सौ इक्कीस आपका सिक्सटीन का मल्टीपल नहीं होगा और दो सौ एक भी आपका सिक्सटीन का मल्टीपल नहीं होगा। यानी कि अगर मल्टीपल के बेसिस पे हम देखें तो हम कह सकते हैं कि एक सौ बारह क्या है, सिक्सटीन का मल्टीपल है, और यहाँ पे सिक्सटी भी क्या है, ट्वेल्व का मल्टीपल है। दूसरा लॉजिक यहाँ पे क्या बन सकता है जिससे हम इसको वेरीफाई कर सकें, तो अगर हम बात करें यहाँ पे सिक्स की, डिवाइडेड बाई टू अगर इसको हम करते हैं, ट्वेल्व को अगर यहाँ पे हम डिवाइडेड बाई टू करते हैं तो मिलता है हमें सिक्स इंटू हम टेन करते हैं तो मिलता है हमें यहाँ पे सिक्सटी डिवाइडेड बाई टू, तो बात तो वही हो जाएगी कि multiplied by five into ten divided by, बात वही हो जाएगी। तो यहाँ पे आपका जो बेसिकली आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मल्टीपल के बेसिस पे यहाँ पे आप आंसर निकाल सकते हैं दिए गए विकल्पों में से, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि यहाँ पे हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे आपको जो नंबर दिखाई दे रहा है, मैंने कहा बिल्कुल आपके दिमाग में स्क्वायर छपा हुआ होना चाहिए। तो ये जो नंबर दिखाई दे रहा है ये सेवनटीन के स्क्वायर के पास का नंबर है। ये जो नंबर आपको दिखाई दे रहा है ये इक्कीस के स्क्वायर के पास का नंबर है। सेवनटीन के स्क्वायर की बात करें तो होता है टू एटी नाइन, इक्कीस के स्क्वायर की बात करें तो होता है फोर फोर्टी वन। यहाँ पे भी आपको प्लस फोर देखने को मिल रहा है, यहाँ पे भी आपको प्लस फोर देखने को मिल रहा है। It means यहाँ पे जो वैल्यू बनी होगी इसमें से अगर हम चार घटा दें तो ये एक परफेक्ट स्क्वायर बनेगा, यानी कि चार सौ चौरासी। और चार सौ चौरासी किसका स्क्वायर होता है, तो चार सौ चौरासी आपका होता है बाईस का स्क्वायर। तो यहाँ पे जो आपका आंसर बनेगा वो बनेगा आपका ऑप्शन नंबर सी। और ये बातें आपको बिल्कुल पता होनी चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आपसे एग्जाम में क्वेश्चन आसानी से बने और आप क्वेश्चन को बिल्कुल ओरली चुटकियों में बना पाए तो आपको ये बेसिक बातें पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे आपको नंबर्स का पेयर दिखाई दे रहा है और इन नंबर के पेयर में जो आपको रिलेशन देखने को मिल रहा है वही रिलेशन दिए गए विकल्पों में से एक किसी पेयर में आपको देखने को मिलेगा। तो जैसे कि अगर हम बात करें पच्चीस की, तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग डिफरेंस की भी बात करेंगे, मल्टीप्लाई या मल्टीपल की अगर हम बात करें, डिवाइड करके मल्टीपल अगर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है तो उसकी भी हम बात करेंगे। तो जैसे यहाँ पे अगर हमें दिखाई दे रहा पच्चीस और यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा दो सौ पच्चीस, यानी कि अगर हम बात करें दो सौ पच्चीस क्या है, पच्चीस का मल्टीपल है, कितने बार में जाएगा तो ये जाएगा नौ बार में, तो नौ का डबल कर देंगे तो क्या हो जाएगा अट्ठारह। तो उसी प्रकार अगर हम बात करें पंद्रह का क्या मल्टीपल है यहाँ पे आपका एक सौ नब्बे, तो डेढ़ सौ के बाद अगर हम बात करें तो चालीस आएगा, यानी कि एक सौ नब्बे आपका पंद्रह का मल्टीपल नहीं है। नौ की बात करें तो आपका नब्बे के बाद में नहीं है मल्टीपल एक सौ सत्तर। फिर अगर हम बात करें सत्रह की तो सत्रह धामा एक सौ सत्तर, इसके बाद बचा आपका कितना पचास, यह भी मल्टीपल नहीं है। बात करें चौबीस की तो क्या चौबीस का मल्टीपल है दो सौ चौंसठ, तो यहाँ पे एक बार में जाएगा चौबीस बचेगा दो, तो एक बार में, यानी कि ग्यारह बार में आपका जाएगा दो सौ चौंसठ, किसके टेबल में, चौबीस की टेबल में, और ग्यारह का डबल अगर कर दोगे तो क्या मिल जाएगा बाईस मिल जाएगा, यानी कि सेम रिलेशन आपको ऑप्शन नंबर डी में यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर बन जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। तो अगले हम यहाँ पे प्रश्न की बात करें तो चौबीस, दस और तीन सौ बानवे, तो चौबीस का अगर हम यहाँ पे दस से मल्टीप्लाई कर दें तो वैल्यू मिलेगी हमें दो सौ चालीस, और दो सौ चालीस और अगर यहाँ पे हम तीन सौ बानवे की बात करें, इनका डिफरेंस ले लें तो सेम हमें रिलेशन यहाँ पे किसी ना किसी ऑप्शन में देखने को मिलना चाहिए। मल्टीपल की बात करें तो क्या चौबीस का ये मल्टीपल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो चौबीस गुणे एक करोगे तो चौबीस आ जाएगा, बचेगा यहाँ पे आपका पंद्रह, एक सौ बावन, दो सौ चालीस का आधा एक सौ सत्तर नहीं बनेगा, तो मल्टीपल भी यहाँ पे आपको होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। और क्या हो सकता है, तो और यहाँ पे हम बात कर लेते हैं किसकी, डिफरेंस की। डिफरेंस की अगर हम बात करें तो बेसिकली इनका जो डिफरेंस बन रहा है वो बन रहा है फोर्टीन का। तीन सौ बानवे की बात करें तो फोर्टीन का क्यूब तो होता है सत्ताईस चौवालीस, काफ़ी ज़्यादा होगा। स्क्वायर की बात करें तो बन रहा है वन नाइन्टी सिक्स, छः छः बारह, वन नाइन्टी सिक्स का अगर यहाँ पे हम डबल करते हैं तो वन नाइन्टी सिक्स का अगर हम यहाँ पे डबल करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी हमें कितना, तीन सौ बानवे। चलिए देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें लॉजिक की, तो लॉजिक क्या लगता है वो आपको दिखाई दे रहा है, इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस कितने का है, इन दोनों का डिफरेंस आपका फोर्टीन का, और जो आपका डिफरेंस की वैल्यू आई है उस नंबर का हमने क्या कर दिया, स्क्वायर कर दिया, तो स्क्वायर होकर के कितना मिल गया हमें वन नाइन्टी सिक्स, और इसको जब हम दो से गुणा करेंगे तो ये वैल्यू मिल गई हमें क्या, थ्री नाइन्टी टू।
तो यहाँ पे भी हमें क्या करना है, नंबर्स के डिफरेंस देखना, फर्स्ट और सेकंड नंबर के बीच का डिफरेंस देखना है और उसके स्क्वायर का डबल करके देखना है कि क्या हमें थर्ड नंबर मिल रहा है या नहीं। तो अट्ठारह और उनतीस की अगर हम बात करें तो ग्यारह का यहाँ पे आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है और ग्यारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ इक्कीस और एक सौ इक्कीस का डबल कितना होता है दो सौ बयालीस, यानी कि यहाँ पे सेम आपको रिलेशन देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर ए में। बाकी के ऑप्शन आपको चेक करने की जरूरत नहीं, बिल्कुल एक वैलिड रीजन वैलिड लॉजिक के साथ में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, तो बाकी के ऑप्शन को चेक नहीं करेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ट्वेल्व, थर्टी और सिक्सटी वन, यानी कि अगर हम बात करें six into two, six into five और six into ten plus one. Okay, यहाँ पे अगर हम बात करें पहले ऑप्शन की तो nine into two, nine into five और nine into ten plus one, यानी कि आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी और six into ten sixty plus one कर देने तो हमें मिल जा रहा है यहाँ पे ट्वेल्व, थर्टी और sixty one. In the same way nine two ज़ा यहाँ पे एटीन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन टेन ज़ा नाइन्टी प्लस वन कर देंगे तो मिल जाएगा हमें नाइन्टी वन, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। बात कर लेते हैं अगले यहाँ पे प्रश्न की। अगले क्वेश्चन में अगर हम बात करें यहाँ पे बी is to sixteen आपको देखने को मिल रहा है, B is to sixteen, B की प्लेस वैल्यू की बात करें तो टू होता है, टू से हम सिक्सटीन कैसे बना सकते थे तो टू इंटू एट कर दें तो मिल जाएगा हमें कितना सिक्सटीन। तो यहाँ पे डी की प्लेस वैल्यू होती है फोर, तो फोर इंटू एट करेंगे अगर तो वैल्यू मिलेगी हमें कितना थर्टी टू, जो कि आपको किसी भी ऑप्शन में देखने को नहीं मिल रहा है। तो बी को हम और कैसे यहाँ पे सिक्सटीन बना सकते हैं, तो अगर हम बी की बात करें तो यहाँ पे बी की प्लेस वैल्यू होती है टू, और अगर हम बात करें टू को हम सिक्सटीन कैसे बना सकते हैं तो यानी कि अगर हम बात करें टू इंटू टू हो गया फोर, इंटू टू करें तो एट, इंटू टू करें तो हो गया सिक्सटीन। यानी अगर हम बात करें two to the power four बराबर क्या हो जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा। इन the same अगर हम फोर की पावर फोर करते हैं तो चार चौके सोलह चौके चौसठ इंटू चार यानी कि हो जाएगा आपका छः चौको चौबीस और सोलह, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि फोर की पावर फोर यहाँ पे जब हम देखेंगे करके तो यहाँ पे वैल्यू मिलेगी हमें कितना टू फिफ्टी सिक्स, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। L Q P, L Q P is to लिखा है आपका कितना फोर्टी फाइव। इनकी अगर हम प्लेस वैल्यू देखें तो प्लेस वैल्यू होता है ट्वेल्व, सेवनटीन एंड सिक्सटीन, सात छः तेरह दो पंद्रह, कैरी जाएगा वन दो तीन चार फोर्टी फाइव, यानी कि यहाँ पे आपको सम ऑफ प्लेस वैल्यू देखने को मिल रहा है। तो इसी प्रकार अगर हम यहाँ पे बात करें तो ग्यारह, एक और उन्नीस, तो उन्नीस और ग्यारह हो जाएगा आपका तीस प्लस एक इकतीस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए।
बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो राइट इक्वल्स टू लिखा है नाइन वन टू, तो आर की अगर हम प्लेस वैल्यू की बात करें तो होती है अट्ठारह, आठ प्लस एक नौ बनाया जा सकता है। ए की प्लेस वैल्यू होती है वन, वन देखने को मिल रहा है। टी की प्लेस वैल्यू होती है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ट्वेंटी, तो टू प्लस जीरो करोगे तो टू मिलेगा। तो यानी कि यहाँ पे आपको sum of the digits of place value का लॉजिक देखने को मिल रहा है। यू की हम बात करें तो प्लेस वैल्यू होती है इक्कीस, दो और एक को मिलाओगे तो तीन, ए की प्लेस वैल्यू एक तो एक हो जाएगा, एम की प्लेस वैल्यू तेरह, तीन एक मिलाओगे चार हो जाएगा, यानी कि थ्री वन फोर, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में क्लियरली देखने को मिल रहा है। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले टॉपिक यानी कि क्लासिफिकेशन या फिर ऑड वन आउट की। तो यहाँ पे क्या होता है, आपको चार वर्ड्स, चार नंबर या इस प्रकार के अगर हम बात करें वर्ड्स की तो मीनिंगफुल या फिर आपके नॉन मीनिंगफुल वर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे। तो उनमें से क्या होंगे, तीन किसी ना किसी तरीके से सिमिलर होंगे, एक ग्रुप फॉर्म कर रहे होंगे और एक क्या होगा, अलग होगा। तो उसी को आपको यहाँ पे क्या करना होगा, चुनना होगा। ठीक है, तो बात कर लेते हैं यहाँ पे पूछे गए प्रश्नों की। तो पहले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है राइट, रीड, लर्न और नॉलेज। तो यहाँ पे अलग क्या हो जाएगा, लिखना, पढ़ना, सीखना और ज्ञान। यानी कि अगर हम बात करें तो लिखना, पढ़ना, सीखना तीनों के तीनों आपको क्रिया दिखाई दे रही है, जबकि ज्ञान क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगले अगर हम यहाँ पे क्वेश्चन की बात करें तो आईज, ईयर्स, नोज और हैंड्स, यानी कि अगर हम बात कर रहे हैं चार के चारों विकल्पों की तो चारों ही आपके क्या है, बॉडी पार्ट्स के नाम है। लेकिन यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे तो एक ऑप्शन को छोड़ दिया जाए, यानी कि अगर यहाँ पे हम ऑप्शन नंबर सी को छोड़ दें तो बाकी सभी आपके बॉडी में क्या होते हैं, पेयर में प्रेजेंट होते हैं, यानी कि जोड़ों में आपको दिखाई देते हैं। दो आपके पास क्या होती हैं, आईज होती हैं, दो आपके पास कान होते हैं, दो हाथ होते हैं। जबकि हम बात करें नोज की तो नोज क्या होता है आपका, एक ही देखने को मिलेगा, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें काइग्नेट, निम्फॉन ग्रंट, ठीक है, तो मैंने कहा दिल पे नहीं लेना है, ईगो पे नहीं लेना है, इंग्लिश में चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं तो हिंदी में आसानी से क्वेश्चन को आप समझ सकते हैं, बना सकते हैं। और कई बार हिंदी में नहीं समझ में आता तो आप इंग्लिश में क्वेश्चन को देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे कोई ऐसा बाउंडेशन नहीं कि कसम नहीं खाएं कि बनाएंगे तो इंग्लिश में ही बनाएंगे या फिर बनाएंगे नहीं, भले समझ में आए ना, ऐसा नहीं करना है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है राजहंस का बच्चा, ठीक है, यानी कि हम बात कर रहे हैं न्यू बॉर्न बेबी की। यहाँ पे अपरिपक्व कीट, यानी कि ये भी अभी मैच्योर नहीं है, उसकी बात करी जा रही है। हिरनी का बच्चा, ठीक है। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा सुअर की आवाज, ग्रंट, जैसे कि मैंने आपको बताया था sound produced by pig, already इसको हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है। तो यहाँ पे जो अलग हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी अलग हो जाएगा बाकी के तीन विकल्पों के कंपैरिजन में। ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की।
अगले यदि हम यहाँ पे प्रश्न की बात करें तो आपको देखने को मिल रहा है मॉनिटर, स्कैनर, कीपैड और माउस। तो अगर हम बात करें स्कैनर की, कीपैड की और माउस की, तो ये तीन के तीनों ही क्या होते हैं आपके इनपुट डिवाइस होते हैं। जबकि हम बात करें अगर मॉनिटर की तो मॉनिटर आपका क्या है, आउटपुट डिवाइस है, यानी कि अलग क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका मॉनिटर। तो आंसर बनेगा आपका ऑप्शन नंबर ए। तो जैसा कि मैंने कहा इन टॉपिक्स के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो ये टॉपिक्स आपके काफ़ी एक वास्ट एरिया को कवर अप करते हैं, यानी कि यहाँ पे आपका कोई लिमिटेशन नहीं कि क्वेश्चन आपको कहाँ से देखने को मिले। जैसा कि आपको यहाँ पे कंप्यूटर पर बेस्ड क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया देखने को मिल रहा है, नंबर पर वेरियस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं, स्टैटिक जी के पर बेस्ड आपको क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो ओवरऑल आपका नॉलेज है, जो भी आप पढ़ते हैं, तो ऐसा नहीं कि आपके सिलेबस से कहीं एकदम से बाहर से पूछ रहा है, जो भी चीज़ें आप लोगों ने पढ़ रखी हैं, ठीक है, अपने स्कूलिंग आपने लाइफ में जो भी चीज़ें पढ़ रखी हैं, जो भी बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं आपके साइंस से रिलेटेड, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा टिपिकल आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। बेसिक टर्मिनोलॉजी जो हम लोग यूज़ करते हैं चीज़ों को सीखने के दौरान, जो भी हमारा कोर्स है, जो भी हमारा सिलेबस है, उसको जो हम कवर करते हैं, तो क्वेश्चन हमें वहीं से देखने को मिलते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं आपको जो भी चीज़ें यहाँ पे पढ़नी है किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, तो उसका कहीं ना कहीं आपको नॉलेज जो है वो एक प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, जिससे आप क्वेश्चंस को क्या कर पाएँ, आसानी से बना पाएँ। ठीक है, तो ऐसा नहीं कि आपने अगर साइंस पढ़ रखी है तो उसका यूज़ केवल और केवल साइंस में ही है, रीजनिंग में भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, जैसा कि आपने यहाँ पे देखा। स्टैटिक जी के की अगर हम बात करें तो स्टैटिक जी के का क्वेश्चन आपको ना केवल अगर हम बात करें जनरल नॉलेज या जी के के पार्ट में देखने को मिलेगा, साथ ही साथ रीजनिंग में भी आप उससे आसानी से मार्क्स गेन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। हिंड्रेंस, ग्रोथ, प्रोग्रेस, फिर उसके बाद स्ट्राइड, यानी कि हिंदी हिंदी की अगर हम बात करें तो बाधा, विकास, प्रगति और तरक्की, यानी कि आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पे पहला वाला आपको वर्ड देखने को मिल रहा है बाधा, वो क्या है, अलग है बाकी के दिए गए तीन विकल्पों से, यानी कि बाकी के तीन आपके क्या है, सिमिलर हैं, एक पॉजिटिव वर्ड को यहाँ पे दर्शा रहे हैं। जबकि बाधा की अगर हम बात करें तो बाधा आपका क्या हो जाएगा, एक नेगेटिव वर्ड हो जाएगा, जो कि क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा बाकी के तीन शब्दों से। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की, योग्यता, भार, स्मृति और बुद्धि। तो अगर हम बात करें योग्यता की, अगर हम बात करें मेमोरी की, हम बात करें इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस की, तो कहीं ना कहीं ये क्या है आपके ट्रेट्स ऑफ एन इंडिविजुअल आप कह सकते हैं कि यानी कि किसी एक व्यक्ति विशेष के जो है ये गुणों को दर्शाता है। जबकि हम बात करें भार की तो भार क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा इन तीनों से। ठीक है, तो आंसर क्या बनेगा आपका, ऑप्शन नंबर बी।
बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले अगर हम यहाँ पे प्रश्न की बात करें तो मडी और डर्टी यानी कि मैला और गंदा, आसान और कठिन, easy and difficult, brave and coward, बहादुर और कायर, एंड एंड बिगिनिंग, अंत और शुरुआत। तो इसमें अगर आप फर्स्ट वन की बात करेंगे तो फर्स्ट वन कहीं ना कहीं आपके सिनोनिम्स देखने को मिल रहे हैं, यानी कि सेम मीनिंग को दर्शा रहे हैं, जबकि बाकी के आपके क्या दिखा रहे हैं, एंटोनिम्स यानी कि अपोजिट मीनिंग को दर्शा रहे हैं, यानी कि अलग जो हो जाएगा वो आपका फर्स्ट वन हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अगले यहाँ पे अगर हम ऑप्शन की बात करें, अगले यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कार रोड, यानी कार कहाँ चलाई जाती है, रोड पर। शिप कहाँ चलाई जाती है, तो सी में, ठीक है। A sailor sails ship on the sea, ठीक है। रॉकेट कहाँ देखने को मिलता है, स्पेस में। एरोप्लेन कौन चलाता है, कहाँ चला, कहाँ उड़ाया जाता है ये नहीं दिखा रहा है, कौन चलाता है, पायलट, यानी कि ये क्या हो जाएगा आपका अलग हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। Shopkeeper, customer, doctor, patient, lawyer, client, clerk, file, ये क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका अलग हो जाएगा। तो ऐसा नहीं कि क्वेश्चन बहुत ज्यादा आपको टिपिकल देखने को मिलेंगे, आप क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं, बस आपको जरूरत है तो उनको ध्यानपूर्वक पढ़ने की और एग्जाम से पहले सफिशिएंट नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने की, सफिशिएंट नंबर ऑफ टेस्ट को अटेम्प्ट करने की और एक प्रॉपर लेक्चर को फॉलो करते हुए एक प्रॉपर नोट्स बनाने की, जिसको आप एग्जाम से पहले क्या कर सकें, रिवाइज कर सकें। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यहाँ पे यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो आपको कुछ नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। नंबर्स में अगर हम बेसिकली प्रेफरेंस की बात करें तो नंबर्स में हमें किन किन बातों का यहाँ पे ध्यान देना होता है जब हम बात करते हैं ऑड वन आउट या हम एनालॉगी के सेंस में जब बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली अगर हम ऑड वन आउट की बात करें तो प्राइम नंबर्स आपको देखने को मिल सकते हैं, नंबर के स्क्वायर्स आपको देखने को मिल सकते हैं, यानी कि परफेक्ट स्क्वायर हो, या किसी एक पर्टिकुलर नंबर के मल्टीपल्स आपको देखने को मिल सकते हैं कि बाकी के जो नंबर्स है वो किसी एक नंबर का मल्टीपल है और एक कोई ऐसा नंबर होगा जो उस पर्टिकुलर नंबर से डिविजिबल नहीं होगा। तो डिविजिबिलिटी रूल भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। प्राइम नंबर की भी आपको बेसिकली जानकारी होनी चाहिए कि कौन कौन से नंबर प्राइम नंबर होते हैं, हमें पता करना है कोई नंबर प्राइम नंबर है या नहीं, तो कैसे हम पता कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें थर्टीन की, हम बात करें सेवनटीन की और हम बात करें सेवेंटी वन की, तो ये सारे के सारे क्या है, प्राइम नंबर है, जबकि सिक्सटी थ्री आपका क्या है, प्राइम नंबर नहीं है। अगले यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो देखने को मिल रहा है यहाँ पे two, sixteen, sixty six, one twenty eight. तो यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें सिक्सटी सिक्स की तो सिक्सटी सिक्स को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी के जो सारे नंबर्स हैं वो क्या है यहाँ पे आपके टू की पावर को शो करते हैं। यानी कि अगर हम बात करें टू की पावर, अगर यहाँ पे सिक्सटीन आपको देखने को मिला, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन, यानी टू की पावर फोर की वैल्यू क्या हो जाती है, सिक्सटीन हो जाती है। इसी प्रकार सोलह गुणे दो करोगे तो बत्तीस, यानी कि पाँच, सोलह गुणे बत्तीस गुणे दो करोगे तो चौंसठ, छः और सात, यानी कि अगर हम बात करें टू की पावर सेवन की वैल्यू की तो टू की पावर सेवन की वैल्यू क्या हो जाता है वन ट्वेंटी एट, जबकि यहाँ पे सिक्सटी सिक्स आपका टू की पावर में देखने को नहीं मिलेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे सिक्सटी सिक्स। चलिए अगला question, twenty seven, sixty four, one twenty five, eighty one. ये अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो सिक्सटी फोर और एट्टी वन आपको क्या देखने को मिलेंगे, परफेक्ट स्क्वायर। और अगर हम बात करें ट्वेंटी सेवन और वन ट्वेंटी फाइव आपको क्या देखने को मिलेंगे, परफेक्ट क्यूब। तो दो आपको परफेक्ट स्क्वायर देखने को मिल रहे हैं, दो परफेक्ट क्यूब देखने को मिल रहे हैं, तो अलग कौन सा होगा? तो ध्यान दीजिए सिक्सटी फोर आपका क्या होता है, परफेक्ट स्क्वायर होने के साथ साथ, यानी कि एट का स्क्वायर होने के साथ साथ ये क्या होता है, फोर का क्यूब भी होता है। तो यानी कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि तीन ऐसे नंबर हैं, यानी कि अगर हम बात करें ट्वेंटी सेवन की, सिक्सटी फोर की और वन ट्वेंटी फाइव की, तो ये तीनों क्या है, परफेक्ट क्यूब हैं। जबकि यहाँ पे हम बात करें इक्यासी की, तो इक्यासी क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है, यानी कि ये अलग हो जाएगा बाकी के तीन ऑप्शंस से। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यहाँ पे मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे आपको बीच में दिखा दिखाई दे रहा है फाइव, यानी कि अगर यहाँ पे हम बात करें टू और वन से हम फाइव कैसे बना सकते हैं, तो टू का स्क्वायर होता है फोर, वन का स्क्वायर होता है वन, दोनों को जोड़ दोगे तो मिल जाएगा पाँच। चार का स्क्वायर होता है सोलह, दो का स्क्वायर होता है चार, दोनों को जोड़ दोगे तो मिल जाएगा बीस। चार का स्क्वायर होता है सोलह, तीन का स्क्वायर होता है नौ, तो नौ सात नौ और सोलह जोड़ोगे तो यहाँ पे आपको अलग नंबर बनता हुआ दिखाई देगा, यानी कि आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी हो सकता है। हम चेक कर लेते हैं अगले नंबर को, तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है थर्टी सिक्स, यहाँ पे दिखाई दे रहा है ट्वेंटी फाइव, दोनों को जोड़ोगे तो वैल्यू मिल जाएगी कितना, सिक्सटी वन, यानी कि आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट वन आप देख के बता सकते थे कि फिफ्टी नाइन क्या होता है, आपका प्राइम नंबर होता है, जबकि ये सारे आपके प्राइम नंबर्स नहीं है, यानी कि अन्य नंबर्स के साथ भी ये क्या है, डिविजिबल है, और आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। Next one, five eighty nine, three forty five, six seventy eight, two thirty four. Okay, नौ आठ सत्रह, सत्रह पाँच बाईस, पाँच चार नौ तीन बारह, सात छः तेरह और आठ इक्कीस, तीन दो पाँच चार नौ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपने डिविजिबिलिटी रूल पढ़ा हो तो ट्वेल्व, ट्वेंटी वन और नाइन, यानी कि जो आपको सम ऑफ डिजिट्स नंबर का देखने को मिलेगा, अगर वो थ्री से डिविजिबल है it means number भी आपका थ्री से क्या होगा, डिविजिबल होगा। जबकि यहाँ पे आपको ट्वेंटी टू देखने को मिल रहा है, यानी कि ट्वेंटी टू अगर थ्री से डिविजिबल नहीं है it means ये नंबर भी आपका थ्री से डिविजिबल नहीं होगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपका पर्टिकुलर नंबर से डिविजिबिलिटी पर बेस्ड क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलता है, यानी कि इस पर्टिकुलर हम क्वेश्चन की अगर बात करें तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका फाइव एट्टी नाइन इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अच्छा, ये लास्ट क्वेश्चन था, है क्वेश्चन है अभी। तो अगले यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपको चार नंबर दिखाई दे रहे हैं। बयालीस के साथ में आपको फोर दिखाई दे रहा है, छत्तीस के साथ में आपको सिक्स दिखाई दे रहा है, बत्तीस के साथ में आपको टू दिखाई दे रहा है और पंद्रह के साथ में आपको वन दिखाई दे रहा है। और आपको बताना है कि इनमें से अलग कौन है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे four into ten plus two, तो six into ten plus two से नहीं बन रहा है। दूसरा अगर हम देखें तो फाइव से देखो फिफ्टीन क्या है, फाइव से डिविजिबल है, थर्टी टू क्या है, टू से डिविजिबल है, थर्टी सिक्स क्या है, सिक्स से डिविजिबल है, जबकि फोर्टी टू आपका फोर से डिविजिबल नहीं है। तो यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यहाँ पे अगर हम प्रश्न की बात करें तो तेईस और उनतीस देखने को मिल रहा है। इन दोनों के बीच अगर हम डिफरेंस की बात करें तो आपको सिक्स का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। उन्नीस और पच्चीस की बात करें तो यहाँ पे भी आपको सिक्स का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तेरह और सत्रह की बात करें तो चार का डिफरेंस, तीन और पाँच की बात करें तो दो का डिफरेंस, यानी कि डिफरेंस के बेस्ड पे आपका क्वेश्चन ये बनता हुआ डिफरेंस के बेसिस पे आपको दिखाई नहीं दे रहा है। दूसरा यहाँ पे क्या लॉजिक हो सकता है इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। ओके, दूसरे अगर हम यहाँ पे लॉजिक की बात करें तो जैसे कि मैंने कहा कि प्राइम नंबर भी हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे तो तीन और पाँच दो के दोनों क्या है, प्राइम नंबर है। तेरह और सत्रह दोनों क्या है, प्राइम नंबर है। तेईस और उनतीस भी आपके प्राइम नंबर है। उन्नीस तो प्राइम नंबर है, जबकि आपका पच्चीस प्राइम नंबर नहीं है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यहाँ पे दो के दोनों दिए गए नंबर में से आपका पच्चीस जो है वो प्राइम नंबर नहीं है। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर यहाँ पे हम बात करें seventy, eighty, fourteen, sixteen, twenty eight, thirty two, fifty four, sixty two, ठीक है। तो सेवन इंटू टेन और eight into ten. Next one की अगर हम बात करें सेवन इंटू टू और eight into two. Next one हम बात करें तो सेवन इंटू फोर एट इंटू फोर। और लास्ट वन की अगर हम बात करें, देखो यहाँ पे हर एक नंबर क्या है आपका सात और आठ का कॉन्जिक्यूटिव आपको मल्टीपल देखने को मिल रहा है। जबकि हम बात करें ऑप्शन नंबर डी की, तो ऑप्शन नंबर डी क्या है यहाँ पे अलग है, यानी कि सेवन और एट का कॉन्जिक्यूटिव आपको मल्टीपल देखने को नहीं मिल रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी। बात कर लेते हैं यहाँ पे हम अगले क्वेश्चन की। दो सौ दस, दो सौ दस की अगर हम बात करें तो जैसा कि मैंने कहा कि नंबर के स्क्वायर के पास का नंबर आपको दिखाई दे रहा है, क्यों? क्योंकि चौदह का स्क्वायर होता है एक सौ छियानवे। और दो सौ दस की बात करें तो दो सौ दस और एक सौ छियानवे के बीच में जो अंतर आपको देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा चौदह का, यानी कि एक सौ छियानवे अगर हम प्लस चौदह कर दें तो हमें मिल जाएगा अगला नंबर दो सौ दस। अट्ठारह की बात करें तो तीन सौ चौबीस, अट्ठारह की बात करें तो होता है तीन सौ चौबीस, अट्ठारह का स्क्वायर होता है कितना तीन सौ चौबीस, प्लस अट्ठारह करें तो हमें नंबर मिल जाएगा आठ चार बारह और यहाँ पे दो एक तीन एक चार, यानी कि तीन सौ बयालीस। इसी प्रकार अगर हम बात करें सत्रह की तो सत्रह का स्क्वायर होता है कितना टू एट्टी नाइन, दो सौ नवासी, प्लस हम सत्रह करेंगे तो यहाँ पे हमें तीन सौ सात बनता हुआ दिखाई नहीं देगा। क्यों? क्योंकि नौ सात होता है सोलह, यानी कि यूनिट डिजिट ही आपको अलग देखने को मिल रही है। आठ एक नौ एक दस यानी कि जीरो, और यहाँ पे अगर हम बात करें दो की तो ये हो जाएगा आपका दो, यानी कि आपको देखने को मिलेगा दो सौ छः, जबकि सॉरी तीन सौ छः, नौ सात सोलह आठ एक नौ एक दस का जीरो, यहाँ पे हो जाएगा तीन, तीन सौ छः, जबकि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है क्या तीन सौ सात, यानी कि यही क्या हो जाएगा आपका अलग हो जाएगा। जबकि हम बारह की बात करें तो बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस प्लस बारह करोगे तो नंबर आपको देखने को मिलेगा वन फिफ्टी सिक्स, जो कि आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आंसर की बात करें तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए फटाफट से बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। सेवन और वन फोर्टी सेवन, देखो यहाँ पे भी आपको क्लियरली देखने को मिला कि फोर्टीन भी डिविजिबल है, सेवन भी डिविजिबल है, यानी कि वन फोर्टी सेवन क्या है सेवन का मल्टीपल है। एट की बात करें तो एट टू ज़ा सिक्सटीन बचेगा यहाँ पे थ्री, यानी कि थर्टी टू, तो आपका वन नाइन्टी टू भी क्या है एट का मल्टीपल है। बारह की बात करें तो बारह तिहाई छत्तीस बच जाएगा सात, तो बारह छंग बहत्तर, ये भी आपका मल्टीपल है। जबकि बात करें थर्टीन की तो थर्टी नाइन बचेगा आपका कितना इलेवन, एक सौ सोलह, एक सौ सोलह नहीं एक सौ सत्रह होता है। यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो सेकंड नंबर है वो फर्स्ट वाले नंबर का मल्टीपल है, except option D. Option D को अगर छोड़ दे तो बाकी सभी विकल्पों में क्या है सेकंड वाला नंबर जो है वो पहले नंबर का क्या है मल्टीपल आपको देखने को मिल रहा है। क्लियर? तो ये हो गई बात आपका एनालॉगी और क्लासिफिकेशन की, यानी कि अगर हम बात करें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये दोनों के दोनों चैप्टर्स आपके काफी इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं इन चैप्टर्स पे कमांड हमारा बेहतर हो, इसके लिए सबसे ज़रूरी है कि हम अच्छे खासे नंबर ऑफ क्वेश्चंस को बनाएं। साथ ही साथ जो बेसिक नॉलेज, जैसा कि मैंने डिस्कस किया आपको स्क्वायर, क्यूब्स, प्राइम नंबर कैसे पता करते हैं, ठीक है। ये बेसिक जो नॉलेज है नंबर से रिलेटेड, या जो भी हम लोगों ने डिस्कस किया था कोडिंग डिकोडिंग के टॉपिक को जब हम लोगों ने डिस्कस किया था डिटेल में, तो आपका अल्फ़ाबेट पर रिलेटेड जो भी अल्फ़ाबेट पर बेस्ड आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको भी कहीं ना कहीं आपको जानकारी उनकी भी होना आवश्यक है, ताकि आप क्वेश्चंस को क्या करें, आसानी से बना सकें। साथ ही साथ जब मैंने मीनिंगफुल वर्ड्स की बात करी तो मीनिंगफुल वर्ड से रिलेटेड जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए, जिसे मैंने कहा वेरियस टर्मिनोलॉजी। फिर जैसे कि हमने बात करी प्रोफेशन एंड टूल्स की, फिर हमने बात करी मेजरमेंट यूनिट्स की, या स्टैटिक जी के पर बेस्ड आपके जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं, तो ये सभी जानकारियां आपको होनी चाहिए जिससे आप एग्जाम में क्वेश्चंस को क्या कर सकें, आसानी से बना सकें। और कहीं ना कहीं जिस उद्देश्य के लिए आप हमसे यहाँ पे जुड़ते हैं, हमारे साथ हर सेशन को आप अटेंड कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो वो जो आपका रिजल्ट है वो कहीं ना कहीं फ्रूटफुल हो। इसके लिए आपको क्या करना है, ईमानदारी के साथ बताए गए टॉपिक्स को, बताए गए कॉन्सेप्ट्स को पढ़ना है, समझना है और उस पर मेहनत करनी है। और in case of any doubt आपके पास टेलीग्राम ग्रुप है, आप हमारे साथ में डिस्कस कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you.